मुल्तान की सुल्तान shanno Devi बनी पहली व इकलौती महिला स्पीकर। shanno Devi के नाम राजनीति में कई रिकॉर्ड हैं। नमस्कार, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Khbar khidki. आज़ादी से पहले वे मुल्तान, जो कि अब पाकिस्तान में है, से 1940 और 1946 में विधायक चुनी गई। साल उन्नीस सौ इक्यावन और सत्तावन में पंजाब के अमृतसर से और साल उन्नीस सौ बासठ में जगाधरी से विधायक चुनी गई। shanno Devi संयुक्त पंजाब के समय पंजाब विधानसभा की डिप्टी स्पीकर रही और हरियाणा बनने के बाद वे हरियाणा विधानसभा की पहली महिला स्पीकर बनी। shanno Devi का जन्म 2 जून 1902 को हुआ। जालंधर के कन्या महाविद्यालय से उन्होंने अपनी पढ़ाई की। अंग्रेजी हुकूमत के समय साल 1940 में हुए विधानसभा चुनाव में उन्होंने मुल्तान सीट से सर गंगाराम के बेटे को करीब 6000 वोटों के अंतर से पराजित किया और वे पहली बार विधायक निर्वाचित हुई। 1946 में वे फिर से मुल्तान से विधायक चुनी गई। एक बार विधायक के तौर पर मुल्तान में उनकी और उनके जमाने में शिक्षा और महिला सशक्तिकरण के लिए किए गए कार्यों को याद किया जाता है। विभाजन के बाद उनका परिवार अमृतसर में आ गया और shanno Devi ने साल उन्नीस सौ इक्यावन के विधानसभा चुनाव में अमृतसर सीट से भारतीय जनसंघ के प्रकाश चंद को पराजित किया। shanno Devi को करीब बारह हजार चार सौ छियानवे वोट मिले, जबकि प्रकाश चंद को चार हजार छिहत्तर वोट मिले। उन्नीस सौ सत्तावन का चुनाव shanno Devi ने हरियाणा के रोहतक से लड़ा, लेकिन पराजित हो गई। उन्नीस सौ बासठ के विधानसभा चुनाव में उन्होंने जगाधरी सीट से जनसंघ के उम्मीदवार इंदर सेन को करीब उनचास सौ नब्बे वोटों के अंतर से हराया। राजनीति में आने से पहले shanno Devi जालंधर के कन्या महाविद्यालय में प्राचार्य के रूप में काम करती थी, जबकि 1936 से 1940 तक हिंदी समाचार पत्र शक्ति की संपादक भी रही। shanno Devi पहली ऐसी महिला लीडर रही जो किसी भी राज्य की विधानसभा स्पीकर के पद तक पहुंची। जी हाँ, 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हरियाणा का गठन हुआ और shanno Devi 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ से लेकर 5 दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ तक हरियाणा विधानसभा की डिप्टी स्पीकर रही और इसके बाद 6 दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ से लेकर 17 मार्च उन्नीस सौ सतासठ तक हरियाणा विधानसभा की अध्यक्ष भी रही। विशेष तथ्य यह है कि उसके बाद कोई भी महिला हरियाणा विधानसभा की स्पीकर नहीं बन सकी। shanno Devi के पिता सेत राम खन्ना एक सरकारी मुलाजिम थे। हरियाणा विधानसभा का स्पीकर रहने से पहले 20 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर 26 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन और बाद में 19 मार्च उन्नीस सौ बासठ से लेकर 31 अक्टूबर उन्नीस सौ छियासठ तक वे पंजाब विधानसभा की डिप्टी स्पीकर भी रही। इस तरह से shanno Devi पूरे देश में इकलौती ऐसी महिला लीडर रही जिन्होंने ब्रिटिश शासन के दौरान पाकिस्तान के मुल्तान से चुनाव जीता। पंजाब की पहली डिप्टी स्पीकर बनने का अवसर उन्हें मिला। वे हरियाणा विधानसभा की पहली महिला स्पीकर भी रही और यही नहीं, पूरे देश में वे पहली ऐसी महिला लीडर रही जो किसी राज्य की विधानसभा की स्पीकर बनने में भी सफल हो पाई। हमारी खास रिपोर्ट।